आस्तिन का डिजाइन बनाने के लिए हमने आस्तिन की लंबाई 9 इंच लिए अब हमें आस्तिन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर देना है तो हमने आस्तिन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर दिया है अब इस डिजाइन को तयार करने के लिए हम देड इन्चोडा एक लंबा सा कपडा लेंगे इसे ऐसे फोल्ड करके हमें आस्तिन पे यहां पे लगाना है अब हम इसके उपर एक बराबर में सीथी सिलाई चला लेंगे अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है और एश्टा कपड़े को भी अब हम यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे इस लाइन को कम्प्लीट करने के बाद जो हमारा आस्तिन का दूसरा टुकड़ा है उसमें भी हमें ऐसी डिजाइन तयार कर लेनी है तो हमारी दोनों साइट के डिजाइन कम्प्लीट हो चली है अब देर इन चोड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे उस कपड़े के उपर हमें आस्तिन के कपड़े को ऐसे लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है अब हम यहाँ पर सिलाई को स्टॉप करेंगे और आस्तिन के कपड़े को ऐसे घुमा लेंगे और इसके दूसरे साइड में हम आस्तिन के कपड़े को ऐसे जोड़ लेंगे जिससे दोनों साइड का हमारा आस्तिन का कपड़ा एक दूसरे में ज्वाइन्ट हो जाएगा अब हमें यहां से धागे को कट करना है और नीचे की साइड से एश्टा कपड़े को भी कट कर लेना है अब हमें यहां से ऐसे तिर्ची में चूनट बनाना है यह एक और यह दूसरा चूनट एक साइड में हमें दो चूनट बनाने है अब हम इस साइड में दो चूनट बना लेते हैं तिर्ची में हमें चूनट बनानी है अब हम यहाँ से धागी को कट करेंगे और नीचे की साइड से एश्टा कपड़े को भी उपर की साइड में भी हमारा हलका सा एश्टा कपड़ा है तो हम उसकी cutting कर लेंगे, यहां से, इस line को complete करने के बाद, डिजाइन में हमें bottom लगा देने हैं, तो हमें यहां पर ऐसे bottom लगाने है friend, इस line को complete करने के बाद, हमें ऐसे बक्रम की cutting कर लेनी है, डिजाइन की लंबाई तीन इंचे और डिजाइन की चोड़ाई धाई इंचे इसे इस्तरी की सायता से हमें कपड़े पे ऐसे चिपका देना है और सेम साइच का हमें दूसरे कलर का कपड़ा लेना है कपड़े को हमें ऐसे जॉइंट करना है अब जिस सेप में हमारा बकरम का टिजाइन है बिल्कुल उसी सेफ में हम इसके उपर सिलाई चला लेंगे अब हमें यहां से धागी को कट कर लेना है और किनारे की साइट से एश्टा कपड़े की कटिंग कर लेंगे तो सिलाई के हलके से बगल में हमें एश्टा कपड़े की कटिंग करनी है, सिलाई के ऊपर नहीं अब हम इसे फोल्ड करके सीधा कर लेंगे तो ऐसे हमें अच्छे से इसे सीधा कर लेना है और इसे सीधा करने के बाद हमें इसे इस्तरी कर देना है और ऐसी फ्रेंड हमने धेशारी डिजाइन बना ली है इस डिजाइन को तयार करने के लिए हमें तीन इंग चोड़ा एक लंबा सा बक्रम लेना है बक्रम को हमें कपड़े पे ऐसे चिपका देना है बक्रम के लंबाई आस्तिन की चोड़ाई के बराबर होनी चाहिए और इसके उपर सिलाई चला लेनी है अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब ने किये हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ओप्सन जरूर सलेक्ट करें जिससे हमारे नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलती रहेगी इस तरीके से आप इस डिजाइन को बहुती इजी स्टेप में तयार कर सकते हैं इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें किनारे की साइड से एश्टा कपड़े की कटिंग कर देना है तो हम ऐसे एश्टा कपड़े की कटिंग कर देंगे अब हम डिजाइन को उल्टा करेंगे और देड़ इन चोड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे इसे हमें डिजाइन की उपर ऐसे लगाना है किनारी की साइड में अब हम इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और एस्टा कपड़े को भी डिजाइन को सीधा करते हुए हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है कपड़े को फोल्ड करते हुए इस बात का ध्यान रखे कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए कहीं ज़्यादा चोड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए बिल्कुल एक बराबर होना चाहिए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं अब हमें यहां से धागी को कट कर देना है इस लाइन को कम्प्लीट करने के बाद अब हमें इस डिजाइन को आस्तिन के कपड़े में ज्वाइंट करना है तो यह रहा हमारा आस्तिन का कपड़ा आस्तिन के कपड़े में हम डिजाइन को ऐसे नीचे की साइड में लगाएंगे और इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कम्प्लीट हो चली है अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे तो फ्रेंड आपको हमारी डिजाइन कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो